आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Given question है R is an element of P comma Q comma not P comma not Q. Okay, और हमें यहाँ पे दे रखा है P और R implies P and Q और R is a tautology. Okay, तो हमें यहाँ पे क्या है, ये हमें दे रखा है, ये एक टॉटोलॉजी है, तो यहाँ पे हमें आर का फाइंड करना है, R is an element of P का है, क्यू का है, या नॉट पी का है, या नॉट क्यू का है, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो हमें टॉटोलॉजी दे रखी है, ये दे रखी है पी और आर, ओके, इम्प्लाइज। अब यहाँ को हम बेसिकली ये जो दे रखा है इसको basically by using the distributive property इसको मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे पी और आर, ओके, पी और आर, ओके, एंड इसको लिख सकता हूँ क्यू और आर, ओके। अब यहाँ पे ये बेसिकली है क्या, ये पी और आर इम्प्लाइज पी और आर, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बेसिकली हमें यहाँ पे कहीं दे रखा हो पी इम्प्लाइज क्यू की जगह यहाँ पे भी अगर पी दे रखा हो तो ये तो ऑलवेज ट्रू होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हमें बेसिकली ये टॉटोलॉजी है तो यहाँ पे अगर इतना होता तो, तो ये बेसिकली ट्रू होता ही। अब हमें यहाँ पे करना क्या है, इसको हमें बेसिकली क्या प्रूव करना है कि ये भी एक टॉटोलॉजी है, ओके, ऑलवेज ट्रू है। तो इसके ट्रू होने के लिए अगर मैं आर को बेसिकली क्या है नॉट क्यू यहाँ पे पुट कर दूँ, ठीक है, नॉट क्यू, तो ये क्या हो जाएगा क्यू और नॉट क्यू, ठीक है। तो ये जो कंडीशन होगी या तो क्यू है या क्यू नहीं है, तो ये क्या है ऑलवेज ट्रू होगा, ओके, ये होगा बेसिकली यहाँ पे ऑलवेज ट्रू। अब अगर ये ऑलवेज ट्रू होगा तो इसका अगर और फाइंड करेंगे तो ये भी ट्रू होगा, ठीक है, तो ये कंप्लीट ट्रू होगा। तो ये बेसिकली क्या है, ये टॉटोलॉजी यहाँ पे ये हम यहाँ पे प्रूव कर चुके, ठीक है, क्योंकि ये अगर ऑलवेज ट्रू है तो पी और आर इम्प्लाइज ये भी क्या है बेसिकली पी और आर, ये भी बेसिकली यही सेम फॉर्म बनेगी, क्योंकि ये तो ट्रू है, तो हम यहाँ पे इसके थ्रू यहाँ पे चेक कर लेंगे, तो ये भी क्या हो जाएगा बेसिकली ट्रू हो जाएगी। अब अगर ये ट्रू हो जाएगी तो ये कब ट्रू हुई है, जब हमने आर की वैल्यू क्या है नॉट क्यू यहाँ पे पुट की है, ठीक है। तो यहाँ पे जो नॉट क्यू है यानी कि ऑप्शन फोर हमारा सही है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।